पुर्ण गस्षाई सोः आजकल सभी की एक बहुत बड़ी समस्या है कि सभी का वज़न बहुत जाधा हो गया बहुत कोशिच करने के बाद भी आप बहुत कुछ करते हैं लेकिन पिर भी आपका वज़न कम नहीं होगा आपको भी ऐसा लगता होगा कि हमने इतनी कोशिश करी है हमारा तो वजन कम नहीं हो सकता लेकिन क्या हो अगर मैं आज आपको ऐसी 5 टिप्स दे दूँ जो आप फॉलो करो आपका वजन कम होने में आपको मदद ज़रूर मिलेगी और उसी मदद के लिए मैं आज 5 पॉइंट्स लेके आई हूँ जो की बहुत important key points है जो वजन कम करने में आपकी मदद कर सका वजन बढ़ता क्यूं है सबसे पहले तो ये जान लेजे वजन ज़्यादा खाने से नहीं बढ़ता वजन तब ज़्यादा बढ़ता है जब हम बहुत ज़्यादा खा रहे हैं लेकिन हमारा energy output उतना नहीं होबाता यानि कि जितना खाया उतना पचाया नहीं जितना खाया अगर अपने उतना पचा लिया तो आपका कभी वजन नहीं बढ़ेगा यानि कि अगर आप ज़्यादा खा रहे हैं तो उतनी energy भी निकालिए, यानि कि work out करिए, exercise करिए, उससे आपका वजन कम देखा. मैं आपको पाँच ऐसे tips देने वाली हूँ, जो खाने पीने से related हैं, और वो आपको वजन कम करने में help करिए. तो चलिए शुरू करते हैं, पहली टेव, सबसे पहला point है, कि आपको अपना एक schedule बनाना चाहिए, सुबह उठने से लेके रात के सोने तक, हमारा अगर एक schedule बना हुआ होता है, और हम रोज उसी schedule के हिसाब से अपना खाना पीना खाते हैं, तो हमारे शरीर की उर्जा उसी हिस schedule पर काम करेगी, तो body में energy उसी के इसाब से release होगी, और आपको वजन कम करने में help मिलेगी, किसी दिन नाचता सुबह 8 बजे किया, और किसी दिन 11 बजे, ये schedule आपको मदब नहीं कर पाएगा, अगर आपको वजन कम करना है, आप चाहते हैं, कि आपका वजन कम हो, तो सबसे पहले आप अपना schedule बनाई है, हम ये नहीं कहते हैं, कि आप सुबह 5 बजे उठे, लेकिन आप अपने सुबह उठने का time इक fix कर सकते हैं, कि रोज सुबह आप इसी particular time पर उठेगे, तो पहले tip यही है, कि आपको अपना schedule बनाना है, सुबह उठने से लेके राद के सोने तक क और खाने पीने का, tip number 2, आपको अपना fluid intake अच्छा रखना है, हम खाने पीने पे बहुत ध्यान देते हैं, लेकिन फिर भी हमारा पानी का intake उतना नहीं हो पाता, जो आपके शरीर में वजन कम करने के लिए सबसे बड़ा कारण है, अगर आप पानी सही तरीके से पीते हैं, तो आपके शरीर की उर्जा उसी तरीके से काम कर पाती है, हमारे शरीर में सत्तर प्रतिशत पानी होता है, यानि कि हमारे पानी की requirement हमारे शारिरिक वजन से आती है, अगर आपका वजन जादा है, तो आपका पानी पीने की requirement भी जादा होगी, तो आप कम से कम, 12 से 15 ग्लास तब जाके आपका वजन कम होने में हेल्प में इसके अलावा और भी बहुत सारे हेल्दी फ्लूइट्स हैं जो अपने अपने डेली रूटीन में इंक्लूड कर सकते हैं जैसे की छाच, बटर मिल्क ये बहुत ही हल्दी होता है और आपकी बॉड़ी को उतना ही हाइड्रेशन भी देता है तो पानी के साथ-साथ आप इन हेल्दी ड्रिंग्स को इस्तमाल कर सकते हैं बजाए की चाय और कॉफी पे या अनहेल्दी गोल्ड्रिंग्स या सोडा पे फोकस करने का है तो दूसरा नंबर है कि आपको अपने पानी का इंटेक ठीक रखना है तीसरा बहुत important point है अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हो तो आपको अपने डाइट में fruits और vegetables उनका जादा से जादा इस्तमाल करना होगा आप अपनी डाइट में कम से कम दिन में 3 बार fruits और कम से कम 4 बार vegetables का इस्तमाल करें यानि कि आपने सुभा नाश्टे से पहले एक बार fruits लिया फिर बीच में जो कि नाश्टा और लंच का जो gap होता है तब आपने एक बार fruits ले लिया और evening में जब आपकी चाह का time होता है उसकी जगा आप fruit ले लिए ये आपके वजन कम करने में आपको help करें इसी तरीके से सब्साइर और पकी हुए सब्धिया उन दोनों का अपना अपना Importuch हो घी आप दोनों करें सलात भी खाएं और सीजनल फ्की हुई सब्चियम भी का इक जो सबजियां गर्मियों में आ रही हैं वो सारी की सारी बहुत ही हाइट्रीट इस्टा आपको अपने नमबर एंज बढ़ाने चयाएं कुछ लोग दिनमें सिर्फ दो बार खाते हैं उन्हें लगता है कि कम खाने से वजन कम हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं होता आपको हर तीन घंटे में कुछ खाना चाहिए इससे आपका शरीर का मेटाबॉलिजम अच्छी तरह से काम करेगा और वो मेटाबॉलिजम आपका वजन कम करने में आपको मदब देखा इसलिए आपको हर तीन घंटे में कुछ खाना चाहिए अगर आपको लगता है कि आप खाना ही सकते तो कुछ भी हलका हुलका आप फ्लूरिड ले सकते जैसे मैंने थोड़ी दे पहले कहा कि आप बटर मिल्क का इस्तवाल करें तो बटर मिल्क यानि की चार्च आप जब भी खाने के बीच में जो ग्याप होता है उस टाइम पर ले सकते हैं जिससे आपकी छुट-छुटी मील्स इंकम्प्लीट जो हो जाती है वो पूरी हो जाएं बड़ी-बड़ी दो मील्स खाने से जादा अच्छा है कि आप दिन में पांच बार खाएं और थोड़ा-थोड़ा जो सबसे लांस टिप है लेकिन सबसे इंपोर्टन्ट है वो है कि आप एक बारी में कितना खा रहें अगर आप एक बारी में तीन रोटी खाके तो वो आपकी वजन कम करने की कपासिटी को कभी पूरा नहीं करता है आपने पूरा दिन कुछ नहीं कहया और आपने रात को तीन रोटी खाई उसके बाद जाके आप सो गए ये बहुत हैवी खाना आपने एक साथ खाया और वो जितनी उर्जा शरीर को उस टाइंड चाहिए तीक शरीर ने इस्तमाल करें पाकी सारी के सारी वो शरीर में जाके चिपक जाती तो आपको छोटे-छोटे मील्स खाने है और कम-कम मील्स खाने है तो आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि आप बड़े-बड़े मील्स ना खाए बहुत जादा portion size आपके वजन कम करने में एक बहुत बड़ा hurdle है तो आपको अगर वजन कम करना है आप इन पाचो टिप्स को इस यूज करो मैं guarantee देती हूँ कि कुछ नहीं तो आपको थोड़ा सा positive result ज़रूर मिलेगा आपके शरीर में आपको ताकत की, energy की feeling आएगी और आपको वजन कम करने में भी है Thank you so much अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को like और subscribe करना ना भूले और हाँ, पहला icon को दवाना मत भूले